आपके या आपके किसी जानकार को आप ये नोटिस कीजिए कि बहुत अच्छा व्यापार कर रहे हैं पर ज़्यादा दिन तक नहीं करते, बात बात में टोका टाकी की आदत होती है, या रोज़ाना यही सोचते रहते हैं कि इस व्यापार को मैं बदल के कोई और व्यापार कर लूं। और पैसा तो बहुत होता है लेकिन बड़ी कंजूसी होती है, खर्च नहीं करना, इतनी कंजूसी कि घर वाले भी नाराज़ रहते हैं, और इतनी टोका टाकी कि घर वाले भी कटने लग जाते हैं। ऐसी कोई स्थिति आपके अगर किसी जानकार में, आप में अगर ये है तो ये वीडियो आपके लिए है। नमस्कार जी, मैं astrokewal आपके सामने एक समस्या और लेकर आया हूँ। इसमें पूरी तरह से मैं jyotish को लेकर ही आपको इसका उपाय भी बताऊंगा और कारण भी बताऊंगा।
TS Madan, TS Madan, TS Madan, TS Madan.
Rahu जिस वक्त आपकी जन्म कुंडली में दशम भाव में हो और उस पर कोई नीच प्रभाव हो, या तो वो नीच राशि में हो अपनी, या उस पर कोई प्रभाव गलत हो, और कुंडली में शनिदेव भी अच्छे प्रभाव ना दे रहे हों, तो आप ये समझ लीजिए कि जो मैंने बातें अभी कही हैं ये सभी बातें होंगी। व्यक्ति खर्चा नहीं करेगा, बातचीत तो वो अच्छी कर लेगा, उसका सर्कल भी अच्छा हो जाएगा, बिजनेस भी बड़ा कर लेगा, मगर टिकेगा नहीं। कुछ दिन किया फिर छोड़ दिया, इसमें मज़ा नहीं आ रहा, बार बार काम बदलने का मन करेगा। अगर job में है तो job बदली जाएगी या job में उसे दिक्कतें आती रहेंगी। अच्छा, मूड स्विंग्स भी होते रहते हैं और हर चीज़ को कंट्रोल करना है, बस मैंने ही कंट्रोल करना है, जो कुछ करूंगा वो मैं ही करूंगा, बस कुछ इस किस्म की प्रवृत्ति आ जाती है। भाइयों के साथ भी अच्छा व्यवहार नहीं होता, इस कारण से mangal भी जो है वो भी इनके इतने अच्छे प्रभाव नहीं दे पाता कि कहीं से कोई फ़ायदा मिल जाए। अब क्या होता है कि इन दुष्प्रभावों से बचने के लिए सबसे पहले तो ये देखना होगा कि shani को किसी भी तरीके से अच्छा करना है। shani देव की अगर हम मदद लेते हैं, भाई मान लिया वो किसी ऐसी राशि में है या किसी दुष्प्रभाव में Rahu हैं, तो वो व्यक्ति क्या ज़िंदगी में कभी कुछ कर नहीं पाएगा? ज़रूर कर पाएगा। अब ध्यान देना पड़ेगा shani पर और mangal पर। देखिए, mangal को तो अच्छा करने के लिए बहुत अच्छा तरीका यह है कि अपने भाइयों के साथ बना के रखा जाए, और दूसरी बात यह है कि हर दूसरे तीसरे दिन या खासकर मंगलवार या शनिवार को धर्म स्थान पर मीठा बांटा करें, चाहे चीनी हो, चाहे कोई मिठाई हो, चाहे कुछ भी गुड़ हो, ये सारी चीज़ें अगर वो शनिवार या मंगलवार को धर्म स्थान पर बांटेंगे तो mangal के दुष्प्रभाव कुछ कम हो जाते हैं। अब बात रही शनिदेव की, तो शनिदेव के अच्छे प्रभाव लेने के लिए तो बहुत ही आसान तरीका ये बनता है कि जो लेबर क्लास है, आपने जो मेहनत करके काम करने वाले लोग हैं, आपने उनके हमेशा ख्याल रखना है। उनको अगर आपके एम्प्लॉयज़ हैं तो सैलरीज अच्छी देनी है। अगर वो किसी तकलीफ़ में हैं, चाहे तो आपके एम्प्लॉय हैं चाहे नहीं हैं, कोई भी हो, वो किसी तकलीफ़ में है, उनकी तकलीफ़ दूर करनी है। हाथ में पैसे पकड़ा दोगे या खाना खिला दोगे, वो उन्हें कहीं से भी मिल जाएगा। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि उनके बिगड़े काम बनाइए। जितने बिगड़े काम बनाएंगे, उनके आशीर्वाद लेंगे, उनको नाराज़ नहीं करेंगे। कई बार ऐसी बातें हो जाती हैं कि हमारे को गुस्सा चढ़ जाता है, जैसे काम करने वाले कुछ लोग हमारे सफाई कर्मचारी या कुछ हमारे साथ उल्टा बोल जाते हैं, तो ऐसे वक्त में लेट गो की पॉलिसी रखिए, ज़्यादा माइंड मत कीजिए। हाँ, शराब, मांस और शबाब, इन तीनों से थोड़ी सी दूरी बनानी पड़ेगी आपको, क्योंकि ये चीज़ें जो हैं शनि देव के दुष्प्रभाव बढ़ा देती हैं। एक उपाय mangal के लिए भी करा जा सकता है। कुछ लोग जो हैं वो मंदिर जाना में दिक्कत होती है या दूर होते हैं या कोई भी रीज़न हो सकता है, तो उनके लिए तो मैं ये कहूँगा कि आप एक चांदी की चकोर डब्बी ले आइए, बाज़ार में मिल जाएगी, किसी सुनियार के पास में, किसी ज्वेलर के पास में चले जाइए, चांदी की छोटी सी एक डिब्बी ले लीजिए और उसके अंदर शहद भर दीजिए, अपने कार्यस्थल पर और अपने घर पर उसे स्टोर करके रख दीजिए। जब वो शहद सूख जाए उसे रिफिल कर दीजिए। इससे mangal के दुष्प्रभाव भी कम होंगे और आपके Rahu भी आपको दुष्प्रभाव तो कम से कम नहीं देंगे। आपने मेरी वीडियो अब तक देखी, ऐसी ही वीडियोस मैं आपके सामने और लाता रहूँगा। सिर्फ मुझे आपसे प्रोत्साहन चाहिए और वो प्रोत्साहन के तौर पे अगर आपको वीडियो में कुछ काम की बात लगी है या कुछ आपके अच्छा लगा है, एक इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं आपकी सेवा में जल्दी जल्दी ही हाजिर होता रहूँगा। सिर्फ मुझे आपके प्रोत्साहन की आवश्यकता है। करेंगे ना?
TS Madan, TS Madan, TS Madan, TS Madan.